दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार सरकार का आदेश, बिहार के इन दो जाति के लोगों को भी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में मिलेगा प्रमाण पत्र, दस फीसदी का आरक्षण का लाभ। जी हां, बिहार में गैर आरक्षित वर्ग के तहत दो अन्य जातियों को आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने को लेकर सरकार ने आदेश जारी किया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी जिलों के डीएम और बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन को पत्र भेजा है। सरकार के पत्र में कहा गया है कि वैसी जातियां जो अधिसूचित अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग एवं अत्यंत पिछड़े वर्ग के अंतर्गत सूचीबद्ध नहीं है, वैसे भी सभी जातियां गैर आरक्षित वर्ग के अधीन मानी जाएगी। गैर आरक्षित वर्ग की कोई सूची नहीं है, लिहाजा सरकार ने यह निर्णय लिया है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए प्रकाशित सूची के अतिरिक्त अन्य सभी जातियों को गैर आरक्षित वर्ग में रखा जाए। इन जातियों के अभ्यर्थियों को उनकी संगत जाति से संबंधित जाति प्रमाण पत्र उनके आवेदन के आधार पर निर्गत किया जा सकता है। साथ ही निर्धारित मापदंडों के अनुरूप इन्हें आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का प्रमाण पत्र भी निर्गत किया जाए। अगली बड़ी खबर, विकास के मामले में सबसे पिछड़ी बिहार, नीति आयोग की एसडीजी रैंकिंग में सबसे नीचे बिहार राज्य। जी हां, नीति आयोग की ओर से सतत विकास लक्ष्यों के लिए सूचकांक यानी कि एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 जारी किया गया है। एसडीजी मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की रैंकिंग में बिहार तलहटी पर है। विकास के मामले में बिहार ने सबसे खराब प्रदर्शन किया है, जबकि पचहत्तर के स्कोर के साथ केरल का प्रदर्शन पूरे देश में सर्वश्रेष्ठ है। नीति आयोग की ओर से जारी एसडीजी इंडिया इंडेक्स के मुताबिक केरल के अलावा हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु का परफॉर्मेंस बेस्ट है। ये दोनों राज्य चौहत्तर के स्कोर के साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि बिहार मात्र बावन के स्कोर के साथ देश में सबसे निचले स्थान पर है। यानी कि बिहार की स्थिति विकास के मामले में देश में सबसे खराब है। बिहार राज्य झारखंड, असम, सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और ओडिशा जैसे राज्यों से भी बहुत पीछे है। अगली बड़ी खबर, कई हजार करोड़ का खाद घोटाला जिसमें गिरफ्तार किए गए आरजेडी सांसद अमरेंद्र धारी सिंह। जी हां, देश की राजधानी दिल्ली से एक बड़ी खबर आ रही है। आरजेडी के राज्यसभा सांसद एडी सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। एडी सिंह की गिरफ्तारी प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने की है। ईडी सूत्रों के मुताबिक खाद घोटाला मामले में ये गिरफ्तारी हुई है। बताया जा रहा है कि ईडी की टीम ने बिहार से राज्यसभा सांसद अमरेंद्र प्रताप सिंह को खाद घोटाले के मामले में गिरफ्तार किया है। यह गिरफ्तारी दिल्ली के डिफेंस कॉलोनी इलाके से हुई है। आपको बता दें कि आरजेडी सांसद एडी सिंह 10 दिन के लिए ईडी की हिरासत में भेजे गए हैं। मनी लॉन्ड्रिंग में उनसे पूछताछ की जाएगी।
अगली बड़ी खबर, एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की बहाली का रास्ता साफ, बिहार सरकार ने पंद्रह दिनों का मांगा समय। जी हाँ, बड़ी खबर शिक्षकों की बहाली से जुड़ी है। बिहार में अब एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की बहाली का रास्ता साफ हो गया है। इसको लेकर पटना हाईकोर्ट ने निर्देश जारी किया है। इस मामले पर बिहार सरकार ने कोर्ट से पंद्रह दिनों का समय मांगा है। पंद्रह दिनों के बाद मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा और मेरिट लिस्ट के आधार पर ही शिक्षकों की बहाली होगी। वहीं दिव्यांग उम्मीदवारों को आवेदन देने के लिए भी समय मांगा गया है। पटना हाईकोर्ट ने राज्य में सवा लाख शिक्षकों की बहाली का रास्ता साफ कर दिया है। राज्य सरकार ने दिव्यांग उम्मीदवारों को आवेदन देने के लिए पंद्रह दिनों की मोहलत देने की मांग की है। आपको बता दें कि पिछले वर्ष शुरू हुई शिक्षक बहाली की प्रक्रिया में दिव्यांग उम्मीदवारों को चार प्रतिशत आरक्षण के मामले को लेकर शिक्षक बहाली रुकी हुई थी। अगली बड़ी खबर, शिक्षा मंत्री का बड़ा फैसला, अब सात साल की बजाय आजीवन होगी टीईटी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी। जी हां, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने एक बड़ा ऐलान किया है। केंद्रीय मंत्री ने शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि टीईटी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी सात साल से बढ़ाकर आजीवन करने का निर्णय लिया है। पोखरियाल ने कहा कि शिक्षण क्षेत्र में करियर बनाने के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए रोजगार के अवसर बढ़ाने की दिशा में यह एक सकारात्मक कदम होगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा कि संबंधित राज्य सरकार, केंद्र शासित प्रदेश उन उम्मीदवारों को फिर से वैध नया टीईटी प्रमाण पत्र जारी करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करेंगे जिनकी सात वर्ष की अवधि पहले ही समाप्त हो चुकी है। अगली बड़ी खबर, साइकिल गर्ल ज्योति से प्रियंका गांधी ने की बात, पढ़ाई का खर्च उठाएगी कांग्रेस। जी हां, कांग्रेस के महासचिव प्रियंका गांधी ने साइकिल गर्ल ज्योति कुमारी से फोन पर बात की है। प्रियंका ने ज्योति के पिता मोहन पासवान के असामयिक निधन पर गहरी संवेदना। ज्योति के अनुसार प्रियंका गांधी ने उसे पढ़ाई जारी रखने की बात कही है। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी पढ़ाई का सारा खर्च कांग्रेस पार्टी वहन करेगी। गुरुवार को स्थानीय कांग्रेस नेता मशकूर अहमद उस्मानी ज्योति के गांव सिंहाड़ा प्रखंड के सिरहोली पहुंचे और ज्योति को प्रियंका गांधी द्वारा हस्ताक्षरित शोक संवेदना पत्र प्रदान कर सांत्वना दी। उन्होंने ज्योति से कहा कि खूब पढ़ो, पढ़ाई का सारा खर्च पार्टी वहन करेगी। यह निर्णय पार्टी के आला कमान का है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले साल लॉकडाउन में हरियाणा के गुड़गांव से 1200 किलोमीटर साइकिल चलाकर अपने बीमार पिता को घर लाकर ज्योति देश विदेश में चर्चा में आ गई थी। अगली बड़ी खबर, देश का पहला इंटरनेशनल म्यूजियम होगा पटना में। पटना के दोनों म्यूजियम होंगे आसपास, दोनों को आपस में जोड़ने के लिए डेढ़ किलोमीटर का होगा सबवे टनल। जी हां, बिहार और पटना के लोगों के लिए सरकार की तरफ से तोहफा मिलने वाला है। बिहार म्यूजियम और पटना म्यूजियम अंडरग्राउंड कनेक्टेड होगा, जो देश का पहला इंटरनेशनल म्यूजियम होगा। दोनों म्यूजियम के बीच सबवे टनल लगभग डेढ़ किलोमीटर का होगा, जिसमें कई कलाकृतियां प्रदर्शित की जाएगी। दोनों म्यूजियम के आपस में कनेक्टिविटी से बिहार के पुराने इतिहास को और बेहतर ढंग से समझने में सहूलियत होगी और लोगों को विस्तृत जानकारी मिल सकेगी। वहीं मीठापुर तालाब परियोजना के अंतर्गत तालाब के चारों तरफ अधिक से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। सरकार ने ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन योजना जल्द लागू करने की बात कही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में थम गई कोरोना की रफ्तार, मिले ग्यारह सौ छह नए मरीज, जानिए कितनी हुई एक्टिव मरीजों की संख्या। बिहार में लगाए गए लॉकडाउन की वजह से कोरोना की रफ्तार थम गई है। हालांकि माना जा रहा है कि कोरोना की दूसरी लहर का खतरा भी कम हो गया है, जिसकी वजह से कोरोना के मरीजों की संख्या में कमी आ रही है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए अपडेट के अनुसार राज्य में पिछले चौबीस घंटे में ग्यारह सौ छह नए मरीज मिले हैं। इनमें सबसे अधिक मरीजों की संख्या पटना जिले में है, जहाँ कोरोना के एक सौ चौंसठ नए मामले सामने आए हैं। वहीं अन्य जिलों की बात करें तो अररिया में उनचालीस, गोपालगंज में बावन, कटिहार में उनचास, मधुबनी में बत्तीस, मुंगेर में पचहत्तर, मुजफ्फरपुर में तिरासी, पूर्णिया में पचास, समस्तीपुर में छत्तीस, सारण में पैंतीस, सिवान में पैंतीस और सुपौल में इकचालीस नए मरीज मिले हैं। वहीं बिहार में अब एक्टिव मरीजों की संख्या ग्यारह हजार चार सौ तीस तक पहुंच गई है। वहीं स्वास्थ्य विभाग की ओर से बताया गया है कि राज्य में कुल एक लाख आठ हजार छह सौ बावन लोगों के सैंपल की जांच की गई थी, जबकि पिछले चौबीस घंटे में बाईस सौ अड़तीस मरीज ठीक भी हुए हैं। राज्य में कोरोना की रिकवरी प्रतिशत अब संतानवे दशमलव चौसठ फीसदी हो गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में शुरू हुआ घर घर कोरोना वैक्सीनेशन, सीएम नीतीश ने एक सौ इक्कीस कोविड नाइन्टीन टीका एक्सप्रेस किया रवाना। जी हां, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन अभियान सुस्त रफ्तार से चल रहा है, लेकिन राज्य सरकार अब टीकाकरण अभियान को तेजी देने के लिए टीका एक्सप्रेस की मदद लेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल टीका एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। शहरी क्षेत्रों के लिए कल एक सौ इक्कीस टीका एक्सप्रेस को मुख्यमंत्री ने रवाना किया। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से यह टीका एक्सप्रेस अलग-अलग शहरों में जाएगी और टीकाकरण अभियान को तेजी दी जाएगी। बिहार के अंदर वैक्सीनेशन सेंटर पर टीके की कमी लगातार देखने को मिली है। राजधानी पटना में कल आठ दिनों के बाद अठारह साल से ऊपर वालों को वैक्सीन मिली है। ऐसे में टीका एक्सप्रेस की शुरुआत किए जाने के बाद सवाल उठना लाजमी है कि जब टीके की उपलब्धता ही नहीं है तो इस एक्सप्रेस के जरिए अभियान में कितनी तेजी ला पाएगी। अगली बड़ी खबर, सुशांत सिंह राजपूत से जुड़ी फिल्मों की रिलीज पर रोक, दिल्ली हाईकोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा। जी हां, अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के पिता कृष्ण किशोर सिंह की याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। न्यायमूर्ति मनोज कुमार ओहरी की पीठ ने फिल्मों के निर्माता और निर्देशकों को कहा कि जब तक अदालत का फैसला नहीं आता तब तक फिल्म रिलीज न करे। गौरतलब है कि यह फिल्म ग्यारह जून को रिलीज होने वाली थी। सुनवाई के दौरान फिल्म न्याय द जस्टिस के निर्देशक की तरफ से पेश हुए अधिवक्ता चंद्रलाल ने कहा कि इस फिल्म में सुशांत का नाम नहीं है। उन्होंने कहा कि यह फिल्म सुशांत की बायोपिक नहीं है। उन्होंने कहा कि फिल्म के रिलीज को बड़े स्तर पर प्रचारित किया जा चुका है। इस पर पीठ ने कहा कि अगर फैसला नहीं दे सके तो ग्यारह जून से पहले मामले की सुनवाई कर फिल्म पर रोक लगाने के लिए अंतरिम आदेश जारी करेंगे। आपको बता दें कि सुशांत के पिता ने याचिका दायर कर कहा था कि उनके बेटे का नाम या उसकी पसंद को प्रस्तावित फिल्मों में इस्तेमाल करने से रोका जाए।
अगली बड़ी खबर, बिहार में एथेनॉल उत्पादन प्रारंभ होने का काउंटडाउन शुरू, बैंक उत्पादक और ऑयल कंपनियां शीघ्र करेगी करार। जी हां, बिहार में एथेनॉल उत्पादन प्रारंभ होने का काउंटडाउन शुरू हो गया है। बुधवार को बिहार सरकार, भारत सरकार, बैंकों और निवेशक कंपनी के शीर्ष प्रबंधों के बीच हुई वर्चुअल मीटिंग में यह निर्णय लिया गया कि एथेनॉल उत्पादन कंपनी, बैंक और ऑयल कंपनियां आपस में जल्द ही अनुबंध करेगी। अनुबंध के जरिए एक विशेष खाता खोला जाएगा। इस संयुक्त खाते में एथेनॉल उत्पादक ऑयल कंपनियों को जो एथेनॉल बेचेंगे उसमें से बैंक अपनी लोन की राशि स्वतः काट लेगी। इस तरह बैंक का लोन समय पर वापस होगा। सभी को अपने तय लाभांश और हिस्सेदारी मिल जाएगी। अगली बड़ी खबर, माता या पिता की कोरोना से हो गई है मौत तो बच्चों से कोई फीस नहीं लेगा बिहार का ये कॉलेज। जी हाँ, पटना एएन कॉलेज ने एक बड़ा कदम उठाया है। कॉलेज में पढ़ रहे किसी भी स्टूडेंट के अगर माता पिता में से किसी एक या दोनों का निधन कोरोना से हो गया है तो एएन कॉलेज ऐसे स्टूडेंट को मुफ्त में पढ़ाएगा। कॉलेज ने यह फैसला आईक्यूएसी की बैठक में लिया है। बैठक में शामिल सभी लोगों ने सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया है। फैसला लिया गया कि ऐसे स्टूडेंट को सौ प्रतिशत फीस माफ कर दी जाएगी। कॉलेज के प्राचार्य प्रोफेसर एसपी शाही ने कहा कि महामारी के इस विषम परिस्थिति में कॉलेज प्रशासन अपने स्टूडेंट के साथ खड़ा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अपनी जमीन पर लगाइए 200 पौधे, सरकार देगी चापाकल, साथ में 480 दिनों की मजदूरी भी। जी हां, राज्य का हरित आवरण बढ़ाने में सरकारी जमीन की कमी को पूरा करने के लिए निजी जमीन पर पौधारोपण का बढ़ावा देने की योजना को सफल बनाने के लिए राज्य सरकार कई सहूलियत देने जा रही है। कोई किसान या जमीन मालिक अपनी जमीन पर पौधे लगवाएगा तो उसकी देखभाल के लिए भी मनरेगा से श्रमिक दिए जाएंगे। यही नहीं, सिंचाई के लिए पौधारोपण वाली जगह पर सरकार चापाकल भी लगवाएगी। साथ ही यदि किसी एक परिवार के पास 200 पौधे लगवाने की जमीन नहीं है तो 2 से 3 किसान मिलकर एक इकाई पूरी कर सकते हैं। दो से अधिक इकाइयों को क्लस्टर एरिया माना जाएगा। इससे छोटे किसानों को खूब लाभ मिलेगा। निजी भूमि पर लगाए गए पौधे की सुरक्षा के लिए सरकार गोबियन के साथ ही सिंचाई का भी इंतजाम करेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में थमी दूसरी लहर, 38 में से 37 जिलों में मिल रहे हैं 100 से कम नए संक्रमित। जी हां, राज्य के सर्वाधिक प्रभावित जिलों में कोरोना संक्रमण की स्थिति तेजी से सामान्य हो रही है। कई बड़े जिलों में अप्रैल में 500 से लेकर छत्तीस सौ पचासी तक नए संक्रमित की पहचान की गई थी। खास बात यह है कि बिहार में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान संक्रमण की रफ्तार जितनी तेजी से बढ़ी उतनी ही तेजी से इसमें कमी भी आती गई। राज्य में अब 38 में से 37 जिलों में 100 से कम नए संक्रमित मिल रहे हैं। वहीं राज्य में 10 ऐसे भी जिले हैं जहां 10 से कम नए मरीज रोजाना मिल रहे हैं।
और अंत की बड़ी खबर, दो महीने का राशन पूरा और मुफ्त में ना मिले तो इस नंबर पर करे फोन, दोषी का रद्द होगा लाइसेंस। जी हाँ, कोरोना महामारी में केंद्र एवं राज्य सरकार के सहयोग से राशन कार्ड धारकों को उनके यूनिट अनुसार मई और जून में दो दो महीने का गेहूं और चावल दिया जा रहा है। इस राशन के लिए धारक को एक रुपया भी दुकानदार को नहीं देना है। सरकार के इस स्पष्ट आदेश के बावजूद कम राशन देने और तान लेने का आरोप कई दुकानों पर उपभोक्ताओं द्वारा लगाया जा रहा है। पटना में लगातार मिल रही इन शिकायतों को गंभीरता से लेते हुए अनुमंडल अधिकारी मुकेश रंजन ने अपना phone number nine four seven three one nine one two zero two जारी किया है। इसमें आप फोन करके अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार का प्रथम विज्ञान केंद्र कौन सा है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।